हेलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल कानहान फ्लेवर्स आज की रेसिपी बहुत ही इजी और बहुत ही चटपटी है यह माज कद्दू की सबजी बना रहा है बहुत ही कम मसालों में तो आए देख लेते हैं सबसे पहले इसको हम कट कर लेंगे इसके बीच का जो बीज है उस हमारे कच्चे ही है जादा पके हुए कदू के लिए इस तरीके से हम इसको कट कर लेंगे तो सारे कदू को हमने इसी तरीके से बिना छिलका निकाले ही कट कर लिया है तो आप हम एक कडाई में सर्सों का ऑल डाल देंगे डेर चमच और आप हम इसमें 1 चमस पच फोरन डाल देंगे जिसमें हमने राई, मेथी, कलाउजी, जीरा और सौफ लिया था दो लाल मिर्श डाल देंगे, एक खरी मिर्श डाल देंगे, दो पिंच हिंग डाल देंगे और आप इन खड़े मसालों को थोड़ा सा भूल लेंगे हां आधा इंच अध्रक कर टुकड़ा काटके डाल देंगे बारीक इन सब मसालों को भी अच्छे से भूल लेंगे मसाले हमारे भूल चुके हैं तो अब इसमें हम कदू डाल देंगे मिक्स कर लेंगे मसालों में और अब स्वाद के अनुशार नमक डाल दें इसमें आधी चमश लालमीश पाउडर हल्दी थोड़ा कम ही डाले क्यूंकि हमारे कदू अल्रेडी थोड़े से पीले होते हैं तो यह हमने वनपोर्च चमश हल्दी को डाल दिया है अब मसालों को अच्छे से मिक्स करके इस सब्जी को झाक के हम 5-7 ठाल कि अच्छे से कूख कर लेंगे इस सब्जी में मसालें KI कम मात्रा में पढ़ते हैं प्रेंड्स इस सब्जी को आप पूड़ी पराठा रोटी किसी के साथ दिखाईए बहुत ही टेस्टी लगता है अब हम इसको ढग देंगे और कामा स्पेज को कुखोने देंगे और बीच बीच में हमको इसी तरह सब्जी को चला लेना है और अब हम इसमें एक चोथाई चमज अमचूर पाउडर डाल देंगे और आधा चमज कसूरी मेथी डाल देंगे एक टुकडा गुड़का डाल देंगे गुड़ डालने से हमारे कद्दू की सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है तो गुड़ी या चीनी कोई भी चीज आप ले ले इसमें और डाल दें इस तरीके से चटपटी सब्जी आप लोग भी बनाईए तो अब हम इसको कुछ देर के लिए और कुख होने के लिए ढग देते हैं अब देखिए सब्जी हमारी ओलमस रेडी हो चुकी है तो इसको एक बार हम और बढिया से चला लेते हैं तो सब्जी हमारी बन चुकी है फ्रेंड्स देखिए हम इसको देखा देते हैं कितनी बढ़ियां से नरम मुलायम हो चुकी है देख रहे हैं और देखने में बहुत अच्छी लग रही है कद्दू की ये सबजी तो इस तरीके से आप लोग भी कद्दू की सबजी बनाईए और इंजॉय करिए और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब सेयर कर दीजिए तो अगले वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक के लिए टेक केर और थैंक यू फ्रेंड्स